हेलो गाइस, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Testpaperlive क्लासेस में। और आज अपन डिस्कस करने वाले हैं लेयर्स ऑफ गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट, यानी कि जीआईटी की ट्रैक्ट कौन-कौन सी होती है, उनका क्या काम होता है और वो किससे मिलकर के बनी होती है। आइए डिस्कस करते हैं। लेयर ऑफ जीआईटी में सबसे पहले जीआई म्यूकोजा या फिर म्यूकस मेम्ब्रेन जो होती है वो इसकी क्या-क्या खास बात होती है। सबसे पहले composed by epithelial tissue, epithelial tissue की ये बनी होती है। और अगर बात करें inner most layer of GIT, gastrointestinal tract जो होती है उसकी सबसे इनर मोस्ट लेयर होती है, जिसको अपन किस नाम से जानते हैं, म्यूकस लेयर के नाम से जानते हैं, या म्यूकोजा भी इसको अपन बोल सकते हैं, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल म्यूकोजा के नाम से भी इसको जाना जाता है। यहां पर अगर इसके फंक्शंस की बात करें कि ये किसके लिए रेस्पॉन्सिबल होती है, सिक्रेशन और एब्जॉर्प्शन के लिए रेस्पॉन्सिबल ये होती है। इसके बाद में दूसरी जो लेयर होती है वो कौन सी होती है, सब म्यूकोजा लेयर। सब म्यूकोजा लेयर की अगर अपन बात करें तो ये किससे मिलकर के बनी होती है, कंपोज्ड बाय कनेक्टिव टिश्यू, जबकि म्यूकोजा जो लेयर होती है वो एपिथेलियल टिश्यू की बनी होती है। सब म्यूकोजा इसके नीचे वाली लेयर जो होती है वो कनेक्टिव टिश्यू की बनी होती है। नेक्स्ट ये क्या करती है, सपोर्ट द म्यूकोजा। जो म्यूकोजा लेयर होती है सबसे इनर मोस्ट लेयर, उसको सपोर्ट ये देती है और सपोर्ट के साथ साथ में क्या करती है, प्रोवाइड द ब्लड सप्लाई, ये ब्लड सप्लाई भी इसको प्रोवाइड करवाती है। ठीक है, नेक्स्ट अगर अपन बात करें मस्कुलर लेयर, मस्कुलर लेयर किससे किसके बनी होती है, इट कंटेन्स स्मूथ मसल्स, ये स्मूथ मसल्स की बनी होती है। और अगर बात करें माउथ और एनल जो भी इसकी स्ट्रक्चर होती है उनको अगर छोड़ दें तो सारी की सारी जो भी मसल्स होती है वो स्मूथ मसल से मिलकर के बनी होती है। ठीक है, उनमें स्केलेटल मसल्स होती है, लाइक जैसे कि एनल जो एक्सटर्नल वहां पर स्फिंक्टर वगैरह होती है वहां पर स्केलेटल मसल्स होती है और बाकी की स्मूथ मसल्स होती है। तो मस्कुलर लेयर्स की यहाँ पर बात कर रहे हैं नंबर थर्ड नंबर की, ये किससे मिलकर के बनी होती है, स्मूथ मसल्स की बनी होती है। इसके अंदर ऑब्लिक, सर्कुलर और लॉन्गिट्यूडनल मसल्स होती है, ऑब्लिक भी होती है और सर्कुलर भी होती है और लॉन्गिट्यूडनल भी होती है। ठीक है, नेक्स्ट अगर बात करें पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट के लिए क्या होती है, जिम्मेदार होती है। पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट यदि हो रहा है तो वो अपन कह सकते हैं कि कौन सी लेयर में हो रहा है, जीआई ट्रैक्ट में पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट जब होता है तो वो कौन सी लेयर के कारण होता है, वो मस्कुलर लेयर में होती है। इसी के इसमें मसल्स होती है, कौन सी मसल्स होती है, वो स्मूथ मसल्स होती है। कितने प्रकार की मसल्स होती है, वो ओब्लिक भी होती है, वो सर्कुलर भी होती है, वो लॉन्गिट्यूडनल भी होती है। कह सकते हैं कि वो ऑब्लिक भी होती है, ठीक है, कि वो सर्कुलर भी होती है और कौन सी लॉन्गिट्यूडनल भी होती है। इस प्रकार से तीनों प्रकार की ये मसल्स होती है, पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट के लिए जिम्मेदार होती है। नेक्स्ट नंबर फोर्थ जो बात कर रहे हैं सीरस लेयर की अपन बात कर रहे हैं, जो जीआई ट्रैक्ट नंबर फोर की ये लेयर आती है नंबर फोर्थ पे, compose by connective tissue, connective tissue से मिलकर के बनी होती है। Outer most layer of GIT, gastrointestinal tract की सबसे आउटर जो लेयर होती है वो कौन सी होती है, वो सीरस लेयर होती है। और सीरस लेयर इसको जाना जाता है। ये क्या काम करती है, जब अपन कह रहे हैं कि ये आउटर मोस्ट लेयर होती है तो जो सबसे बाहर होता है वो किसका काम करता है, प्रोटेक्शन का काम करता है। इसीलिए इसको क्या बोला जाता है, प्रोटेक्टिव लेयर के नाम से भी जाना जाता है। Is the very very important serous layer जो सबसे बाहरी लेयर होती है। इस इमेज के माध्यम से अपन देख सकते हैं कि जो म्यूकोजा है <clears throat> वो सबसे इनर मोस्ट लेयर यहाँ पर है म्यूकोजा, उसके बाद में उसके कवर करती हुई सब म्यूकोजा आ रही है, ये वाली सब म्यूकोजा लेयर आ रही है। उसके बाद में जो आ रही है वो यहाँ पर मस्कुलर लेयर आ रही है, ये वाली, ठीक है। नेक्स्ट, और उसके बाद में सीरोसा जो लेयर आ रही है ये वाली लेयर आ रही है जो सबसे बाहर सबको, इन सबको प्रोटेक्ट कर रही है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये लेयर होती है जीआईटी सिस्टम के अंदर, जीआई ट्रैक्ट के अंदर ये टोटल चार प्रकार की लेयर होती है जो पूरा जीआईटी कवर करती है। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.